सोमनाथ महाकालेश्वर मत्यप्रदेश के उजयन स्थित महाकालेश्वर मंदिर का महत्व दूसरे सभी जोतिरलिंगों से अधिक है माना जाता है कि यह जोतिरलिंग स्वयम भू है और इसकी सभी शक्तियों का स्रोत वह स्वयम है जबकि बाकी सभी जोतिरलिंग मंत्रशक्ती के आधार पर स्थापित किये गए है बैद्यनाथ बैद्यनाथ जोतिरलिंग जारखंड के देवघर में स्थित है देवघर यानि देवताओं का घर यहां जोतिरलिंग सिद्ध पीठ है यानि मान्यता है कि यहां मांगी गई हर मनोकामना पून होती है यही पर शिव के अनन्य भक्त रावण ने उनकी आराधना की थी और उन्हें खुश करने के लिए अपने नौ सिरों की आहुती दी थी रामेश्वरम जोतिरलिंग तामिल नाडू के रामनाथ पुरम में स्थित रामेश्वरम जोतिरलिंग की भी काशी विश्वनाद जैसी ही मान्यता है भगवान राम ने लंका पर आक्रमन करने से पहले यही पर भगवान शिव की पूजा की थी यही पर रामेश्वरम सेतु भी स्थित है त्रियंबकेश्वर महाराष्ट्र के नासिक प्रांत में स्थित है त्रियंबकेश्वर जोतिरलिंग इसी के निकट स्थित ब्रह्मगेरी नामक परवत से गोदावरी नदी का उद्यम होता है यहां एकलौता जोतिरलिंग है जहां त्रिदेव यानि ब्रह्मा, विश्णु और साक्षात शिव वास करते हैं अन्यस सभी जोतिरलिंगों में सिर्फ शिव का वास माना जाता है केदारनात उत्तराखंड के रूत्र प्रयाग जिले में स्थित केदारनात मंदिर ना सिर्फ बारा जोतिरलिंगों में सम्मिलित है बलकि चार धाम और पंच केदार में से भी एक है यहां की प्रतिकूल जल वायू के कारण इसे अप्रैल से नवंबर मह में ही दर्शन के लिए खोला जाता है ओम कारेश्वर मध्य प्रदेश में नर्मदा के तड़ पर शिव पूरी नामक एक टापू पर ओम कारेश्वर जोतिरलिंग स्थित है कहा जाता है कि इस टापू का आकार ओम की तरहा है और स्वयम नर्मदा के कटाव से इसका यह आकार बना है इसलिए इस मंदिर का नाम ओमकारेश्वर पड़ा है इसका मूल नाम मांधाता है यहां ओमकारेश्वर और अमरेश्वर नाम के दो मंदिर हैं जिन में नियमित रूप से पूजा की जाती है धुशनेश्वर महराष्ट के औरंगाबाद के पास धुशनेश्वर या धुशमेश्वर महादेव का मंदिर स्थित है यह मंदिर इलोरा की गुफाओं के पास थित है 12 जोतिर लिंगों में इसे अंतिम जोतिर लिंग माना जाता है मंदिर की उत्पत्ती से जुड़ी एक पौरानिक कथा के नाम पर ही इसका नाम ध्रुशनेश्वर पड़ा है मलिकारजुन आंद्रप्रदेश स्थित मलिकारजुन मंदिर को श्री शैल के नाम से भी जाना जाता है महाशिवरात्री इस मंदिर में मनाया जाने वाला सबसे प्रमुक्त योहार है इस मंदिर में भगवान शिव समेत उनकी समस्त परिवार, पार्वती, कार्तिके और गणेश का भी वास माना जाता है नागेश्वर नागेश्वर जोतिरलिंग गुजरात में द्वारी का प्रांत में स्थित है इस जोतिरलिंग की शास्त्रों में बड़ी महिमा बताई गई है कहा जाता है कि जो भी इस जोतिरलिंग की उत्पत्ती और महत्मय की कथा सुनेगा वह मोक्ष को प्राप्त होगा भीमा शंकर भीमा शंकर जोतिरलिंग महाराश्टर में पूने से करीब 100 किलो मीटर दूर स्थित है यहां स्थित शिवलिंग काफी मोटा है इसलिए इसे मोटेश्वर महादेव भी कहा जाता है इसी मंदिर के पास से भीमा नामक एक नदी भी बहती है जो कृष्णा नदी में जाकर मिलती है काशी, काशी विश्वनात काशी यानि वारानसी को भगवान शिव की नगरी भी कहा जाता है इसी शहर में गंगा किनारे स्थित है काशी विश्वनात मंदिर इस मंदिर के दर्शनों को मोक्ष प्रदाई माना जाता है मान्यता है कि प्रलैकाल में भी इस जोतिर लिंग का लोप नहीं होता और यह जस का तस रहता है पौरानिक कथाओं में इसे ही श्रिष्टी का आदी माना गया है जहां भगवान शिव से ब्रह्मा और विश्णु उत्पन हुए थे झाल